तो आज है day 13, कल हमने cover किया था day 12 और ये हमारे चल रहा है उत्राखन MCQ series का day 13 तो चलिए शुरू करते हैं Hello everyone, welcome back to channel, तो कैसे हैं आप लोग I hope अच्छे होंगे तो आज की वीडियो में हम discuss करने वाले हैं UK PSC और UK AAAC में पूछे जाने वाले 20 important MCQs के बारे में जो के आपके forest guard, पटवारी, लेक पाल और police constable exam के लिए काफे important हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहला MCQ है आप लोगों के लिए उत्राखन के निम्न कस्बों में से कौन सा कजबा तराई छेतर में इस्तित है यानि ये जो location दिए गए है options में वो question ये कह रहा है कि ये तराई छेतर में कौन से कजबे इस्तित हैं यानि औरंगबाद, जौलपूर, सितारगंज, बाजपूर, कासेपूर, खटीमा या उप्रियुक सभी तो इसमें जो आपका सेयान सार है वो है option नमर D वो प्रियुक सभी, ये सभी जो location है, जो जगह है, वो सभी तराई छेतर में इस्तित हैं अगला MC क्यों है, उतराखन राजे के सरवादिक मूचाई वाली अधिकांज, परवत, चोटियां कहां पर इस्तित हैं और आगे जाने से पहला मैं आपको बता दू कि यदि आप इस過डिक को लेना चाहते हैं तो description box और first comment में आपको WhatsApp गुरू लिंक मिज जाएगा तो आप वहाँ से join कर सकते हैं या आपको स्क्रीन पर हमारा number दीख रहा होगा उस पर आप message करके हमसे गुरू में जोड़ सकते हैं ओके अगला MC क्यो है नर्वन नारयान परवतों के मध्य क्या इस्तित है फोनों के घाटी जोसिमर्ट तपवन बदरीनाथ उप्सन नमर डी आपको इसमें से answer है बदरीनाथ नर्वन नारयान परवतों के मध्य इस्तित है बदरीनाथ मंदिर और अगला MC क्यो है नंधोर दून निम्न में से किस जनपन में इस्तित है उधम सिंग नगर नेनी ताल गड़वाल यानि पॉड़ी गड़वाल और अरिजवार तो अप्सन नमर B is your right answer नेनी ताल में नंधोर दून नेनी ताल में इस्तित है अगला MC क्यो है उत्राखन में भावर गाटी में निम्न में से उपोष्ण परकार की जल्वाई दर्साए गए है और अगला एमसी क्यों है पंचा चूली सिखर समुद्र तल से उचाई कितनी है यानि पंचा चूली सिखर की समुद्र तल से उचाई कितनी है 6806 मीटर, 7120 मीटर, 694 मीटर और 7456 मीटर इसमें जो सही आंसर है आपको वो है उप्सिन नमबर C 6904 मीटर है पंचा चूली सिखर की उचाई कहां से समुद्र समुद्र तल से पंचा चूली सिखर की जो उचाई है वो है 6904 मीटर और अगला MC को है काली और गोरी नदियों का संगम कहां पर हुआ है जोल जीवे में, डोडी हार्ट में, मुनसयारी में या टनकपुर में तो होपली आपका रिविजन हो चुका होगा क्योंकि पिछली सिरीज में ये मैंने आपको बता दिया था तो जोल जीवे आपका इसमें सही आंसर है, उप्सिन नमर ए, काली और गोरी नदियों का जो संगम होता है, वो होता है जोल जीवे में अगले है निमने लिखिन में से कुमाव मंडल का सबसे बड़ा हिमनत है, पिंडारी, सुंदर, डुंगी, मिलम और खतिलिंग तो इसमें जो सही आंसर है, उप्सिन नमर सी, मिलम, मिलम गलेशियर कुमाव मंडल का सबसे बड़ा हिमनत है, अब इसको प्रसासनिक रूप से देखें ये पितौर्वागार जिल्ल्ये में है, जो कि मुंशारी तहसिल के अंतर गत आते हैं और यहां से नंदे देवी से पंदरा किलो मीटर यानि नो मील पूरो उतर नहीं है आपका मिलम गलेशियर अगला क्वेस्टन है निमन में से उतराखन राजे का सबसे बड़ा गलेशियर कौन सा है दोना गिरी डोरी यारी गंगोतरी या उप्रोक में से कोई नहीं तो इसमें जो आपका सेयांसर है वो है गंगोतरी उतराखन का जो सबसे बड़ा ग्रेशियर है वो है गंगोतरी अगले क्वेस्टन में हिमनत की बात आए थी क्यों प्याँ में जो आपका सेयांसर है गोला नदी ऊतराखन राजे की अगले मसी क्यों है उत्राण चल उत्थान परिस्थ का गठन किस ने किया था डॉक्टर डीडी पंद ने गोविंद वलब पंद ने सोबन सिंग जीना ने नित्यानन स्वामी ने तो option number C is your right answer सोबन सिंग जीना ने उत्राण चल उत्थान परिस्थ का गठन किया था अगला MC क्यों है गढ़वाल के लिए केदार खंड वो कुमाओ के लिए मानस खंड सब्त का उले किस में किया गया है एतरे ब्रहमन में इसकंद पुराण में महा भारत में या वेदो में तो इसमें जो आपका सेयान चरह हो है option number B इसकंद पुराण में गढ़वाल के लिए क्या कहा गया है केदार खंड और कुमाओ के लिए कहा गया है मानस खंड अगला MC क्यों है निम्न में से तपववन में किस ने तपश्या की थी राम ने लक्षमा ने भरत ने कपिल ने तो मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि तपववन में लक्षमा जी ने तपश्या की थी अगला MC क्यों है कुमाओ पर गोर्खों ने अपना अधिकार कब किया था 1788 issue में 1799 issue में 1799 issue में और 1791 issue में होफिली कि यह आपका रिविजन हो रहा है क्योंकि यह MC को दो तीन बार में आपको पहले ही बता दिया option no.6 is your right answer अगला MC को है निम्न मेंसे किस महला आंधोलन कारी को सन 1932 में जिंदा या मुर्दा पकड़ने के आदेश दिये गए थे बसंती देवी कमला शर्मा कुंती वर्मा आशा पुरोहित option no.6 is right answer कुंती वर्मा को और अगला है प्रिथक राज की मांग सरुपर्थम स्री नगर गडवल में आयोजित भारतिया राश्ट्रिय कॉंग्रेस के विशेश अधिवेशन में उठाई गई थे अगला है निम्न में से टिहरी के प्रेथम सासक कौन थे मांग साह मेदनी शाह सुदर्शन शाह और याजुवेंद्रिः शाह अगला है किंगरी बिंगरी नीती शेल शाल और धर्मा क्या है परवत जील दर्रे उप्रोक में से कोई नहीं तो अगला है उतराखन में दार्मा वब्यास गाटियों को जोड़ने वाला धर्रा कौन साह है दार्मा वब्यास गाटियों को जोड़ने वाले दर्रा उंटा जातिया सिनला रामल तो सिनला आपको इसमें सही आंसर है उप्सिन नमर सी राइट आंसर अगला है उतराखन के नीमन कजबों में से कौन सा कजबत तराई छेतर में इस्तित है और अंगाबाद सितार गंजबादपूर काशिपूर खटेमा उप्रुक सभी अप्सिन नमर डी इस यूर राइट आंसर उप्रुक सभी तो दोस्तों थैंक यो फॉर वाचिंग और यदि अभी तक आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक किजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर किजिए और चैनल अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर थैंक यो फॉर वाचिंग इस्टे कनेक्टेड इस्टे बिलेस्ट